हाय गाइस, तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये makeup लुक जो है hinakhan inspired makeup look. Welcome to my channel guys, मेरा नाम है शैलजा रविंद्र कुमार। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो please subscribe to my channel. तो आप देख सकते हैं मेरा फेस काफ़ी क्लीन है, मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। सो, अभी मैं makeup लगाने से पहले I will just prep my skin by using a moisturising cream and rose water. तो मैंने यहाँ पे रोज़ वाटर को अच्छे से स्प्रे कर लिया है अपने फेस पे। तो, अ, फिंगर के हेल्प से मैं इसे इस तरह से डैप डैप करूँगी। तो जब मेरे फेस थोड़ा वेट रहता है तभी मैं न्यूट्रोजिना का मॉइस्चराइजिंग क्रीम अप्लाई करूँगी वेट फेस पे ही। इससे क्या होता है, फेस काफ़ी सपल रहता है और काफ़ी हाइड्रेटिंग प्रोवाइड करता है, एक अच्छा, अ, लुक आ जाता है। देन मैंने यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ प्राइमर विच इज़ इनसाइट का थ्री इन वन प्राइमर, जो कि लॉन्ग लास्टिंग है, ऑयल फ्री है, एक सैटन फिनिश देता है। बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये प्राइमर, आप भी यूज़ करना इसे, बहुत ही अच्छा है, लॉन्ग लास्टिंग है। देन इसके बाद मैं यहाँ पे इनसाइट का कंसील करेक्ट काउंटर पैलेट मैंने लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे आइज़ के अराउंड काफ़ी, अ, डार्कनेस है, तो मैं उसे, अ, यू नो हाइड करने के लिए I am just using this orange colour का शेड। देन उसके बाद यहाँ पे जो भी मेरे पा-, यू नो मेरे फेस में जो भी, अ, पिंपल का मार्क है तो उसे मैं, अ, ग्रीन कलर का करेक्टर से I am just correcting it. So अभी इस तरह से प्लेस करने के बाद I will just blend it with a beauty blender. तो फिंगर से भी आप कर सकते हैं, बट ब्यूटी ब्लेंडर से एक अच्छा फिनिश देता है। तो ये है, मैंने वेट किया हुआ ब्यूटी ब्लेंडर है, हमेशा वेट ब्यूटी ब्लेंडर से हमको ब्लेंड करना है। तो उसके बाद ब्लेंडिंग के बाद I just take a concealer. तो ये है स्विस ब्यूटी का कंसीलर, अ, लिया है मैंने। तो I just, um, you know apply around the eye area and जहाँ भी मेरा डार्क स्पॉट्स है फेस पे वहाँ पे मैं लगाऊंगी। It gives very good finishing, बहुत ही अच्छा कवरेज देता है। So I am taking here Maybelline का फिट मी फाउंडेशन मैंने लिया है। तो I just apply all over my face and neck. It is very important to apply a foundation in neck as well. तो इवन टोन देता है फेस और नेक में डिफरेंस नहीं नज़र आता है। तो ब्लेंडिंग इज़ अ की, तो अच्छे से ब्लेंड करना है हमको। तो अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ फेस पे और नेक पे। So again I have taken here the concealer palette. तो यहाँ पे जो ब्राउन शेड है तो उसे मैं एज ए कॉन्टोर की तरह यूज़ करूँगी। चिक पे मैं लगाऊंगी, देन फोरहेड पे, देन नोज़ कॉन्टोर करूँगी with this brown shade and even a chin पे भी मैं लगाऊंगी। सो, इसके बाद I just blend it with the help of beauty blender.
देन मैं यहाँ पे लूज़ पाउडर मैंने लिया है, तो काफ़ी ज़्यादा लग गया है, तो मैं अपने फेस को सेट करूँगी by using this loose powder. तो जो भी ऑयल है या ग्रीस है वो हट जाएगा, एक अच्छा फिनिश देता है। So here I have taken the Wet n Wild का ब्रो किट। तो यहाँ पे brown colour shade light and dark को थोड़ा मिक्स करके I am just doing my brow with the help of the spoolie which give a natural look. Then मैंने यहाँ पे आई पैलेट लिया है, उसमें से यहाँ पे जो थोड़ा डार्क ब्राउन शेड मैंने लिया है, so above the crease area में लगाऊंगी। I blended that brown colour shade. Then उसके बाद मैं यहाँ पे dark colour blue colour shade में ले रही हूँ, अबाउ द आई में प्लेस करूँगी। Of the finger I am just taking the dark blue color and placing on my eye. Then same palette से ये जो पिंक कलर का शेड है मैं इनर कॉर्नर्स में अप्लाई करूँगी। As shown in the hinakhan का inspired makeup look में जो फ़ोटो है उसमें जैसा है मैं वैसे ही मैंने क्रिएट करने की कोशिश किया है। देन मैं ये जो dark blue shade you know water line के uh, नीचे मैं लग प्लेस करूँगी। Then I have taken this brow kit, तो उसमें जो डार्क कलर का ब्राउन शेड है उससे मैं थोड़ा ऐसा लाइनर क्रिएट करूँगी, eye liner above the eye. Next I am applying a mascara which is Maybelline का colossal waterproof mascara. Then again जो मैंने पिंक शेड मैंने जो लिया था इनर कॉर्नर में जो अप्लाई किया था उसी शेड से मैं एज अ ब्लश भी मैं यूज़ करूँगी, which gives very nice pink subtle blush. So I have taken the Mars का हाइलाइटर मैंने लिया है, जो ब्रो के नीचे मैं अच्छे से प्लेस करूँगी एक डिफाइन ब्रो के लिए। You can see it gives very nice soft shine look. ये काफ़ी अच्छा हाइलाइटर मुझे लगा है, इसमें चंकी पार्टिकल बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही अच्छा शाइन प्रोवाइड कर रहा है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा डिफरेंस नज़र आ रहा है। It's a best highlighter that I have ever used it. Then I have taken this Insight का lip non transfer lip colour which is a beautiful shade. तो मैंने हल्का सा लगाया है। देन उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा है मैंने क्या किया है, टिश्यू की हेल्प से मैंने टैप करके उसको निकाला है। So I don't wanted this colour actually, as a base I have use this colour.
So I have taken this mask का lip colour. So in this I have like this beautiful shade. I think hinakhan के लिप से मैच कर रहा था ये लिपस्टिक, तो मैंने ये लिप कलर लगाया है उसके ऊपर। It's giving a beautiful shade, you can see it. Yeah guys, so this is it after jewellery, this is the result. So I hope आपको ये मेरा makeup पसंद आया होगा। आपको ये मेरा hinakhan inspired makeup look अगर पसंद आया है तो please Do Like, Share and Subscribe to my channel. Thank you.